हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल Mahan Sir में। और दोस्तों, पिछली क्लास में जो हमने पढ़ा था उसमें भारत पर जो मौर्योत्तर काल में आपके आक्रमण होते हैं, जैसे कि देशी आक्रमण और विदेशी आक्रमण, कुछ आपके देशी राजा होते हैं, कुछ आपके विदेशी राजा, हमने ये आपको पढ़ा था। क्या पढ़ा था हमने? विदेशी आक्रमण और देशी ब्राह्मण राज के बारे में पढ़ा था। तो यहाँ पे हिंद यवन, शक, पहलव और कुषाण, यहाँ पे शुंग, कण्व, सातवाहन और वाकाटक चेदी, और ये जो था, ये जो पार्ट था, ये हमने कंप्लीट कर लिया था। और आज जो हमारा टॉपिक रहेगा वो हम इसको पढ़ने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज के आगे का पार्ट। तो शुरू करते हैं और यहाँ पे देखते हैं कि आज का जो हमको पढ़ना है वो क्या पढ़ना है। भारत पर विदेशी आक्रमण। भारत पर विदेशी आक्रमण की बात करते हैं तो सबसे पहले आपके ईरानी आक्रमण होते हैं, उसके बाद आपके यूनानी आक्रमण होते हैं, और उसके बाद जो आपके आक्रमण होते हैं वो आपके हिंद यवन आक्रमण होते हैं। लेकिन ये जो यूनानी और जो ईरानी आक्रमण हैं ये आपके क्या हैं, घनानंद के पहले ही आपके जो घनानंद का टाइम पीरियड होता है उससे पहले आपका ईरानी आक्रमण होता है, और उसके टाइम पे आपका क्या होता है, ये आपका यूनानी आक्रमण होता है जिसे सिकंदर करता है। और जब मौर्योत्तर काल चल रहा होता है, मौर्योत्तर काल के बाद जो आक्रमण होते हैं, मौर्योत्तर काल के टाइम पे जो आक्रमण होते हैं यानी मौर्य साम्राज्य के बाद, तो वो आपके क्या होते हैं, हिंद यवन आक्रमण होता है, शक आक्रमण होता है, कुषाण आक्रमण होता है, आपका पहलव आक्रमण होता है, कुषाण आक्रमण होते हैं। और जब प्राचीन भारत खत्म होने को होता है और आपका मिडाइवल हिस्ट्री जिसे बोलते हैं मध्यकालीन भारत शुरू हो रहा होता है, तो वहाँ पे आपके अरब आक्रमण होते हैं और तुर्की आक्रमण होते हैं। तो ये आपके आक्रमण क्या है, विदेशी आक्रमण, यही आपके आठ आपके होते हैं पूरे के पूरे एंशिएंट इंडिया में, यही आपके आठ आक्रमण होते हैं। हालांकि कोई कोई और भी आएंगे, लेकिन आपके आते यही लोग हैं, फिर वो लोग कोई भी हों लेकिन वो आते यहीं से हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और पढ़ते हैं कि हमें मुख्यतः कौन-कौन सी चीज़ें पढ़नी है। तो क्या पढ़ना है हमको, भारत पर विदेशी आक्रमण, जिसमें आपका सबसे पहले हम हिंद यवन को पढ़ेंगे, उसके बाद में जो हम पढ़ने वाले हैं वो शक, शक रूलर को पढ़ेंगे, शक शासक को पढ़ेंगे, उसके बाद में जो पढ़ेंगे वो पहलव वंश है, और लास्ट में बिल्कुल देखेंगे आपका कुषाण वंश, जो कि आज का सबसे इम्पोर्टेंट रहने वाला है। और ये आपका हिंद यवन भी बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, शक रूलर भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं, पहलव भी आपके बहुत इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट हैं वो आपके कुषाण हैं और आपके हिंद यवन हैं। तो स्टार्ट करते हैं एक एक चीज़ को लेके। तो सबसे पहले जो हमारा वंश आ रहा है वो दोस्तों क्या आ रहा है, हिंद यवन शासक। हिंद यवन शासक के बारे में हम पढ़ते हैं, जिनको क्या बोला जाता है, इंडो ग्रीक भी बोला जाता है। अब इंडो ग्रीक तो आप जानते ही, ऐसे शासक जो इंडिया के भी हों और ग्रीक के भी हों, मतलब हों तो ग्रीक के लेकिन रह रहे आपके इंडिया में हों, तो वो आपके हिंद यवन शासक कहलाते हैं।
अब सामान्य परिचय में इसका हम क्या देख लेते हैं कि इसका सामान्य परिचय पढ़ते हैं। सामान्य परिचय में इसकी बेसिक चीज़ें देख लेते हैं, जैसे कि ये इन्हें बैक्टीरियन भी कहा जाता है। किनको? हिन्द यवन शासक को। अगर आपको पूछ लिया जाए ऑप्शन देके, चार ऑप्शन आपके ए बी सी ऐसे दे दिए जाएं तो आपको पूछा जाए कि इनमें से बैक्टीरियन किसको कहा जाता है, तो वो आपका हिन्द यवन को बैक्टीरियन कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये बैक्टीरिया वाले क्षेत्र से आए थे। अभी देखते हैं, पहला जो इनका शासक था उसका नाम था डेमेट्रियस। पहला शासक कौन था? डेमेट्रियस था। और ये डेमेट्रियस क्या था? सिकंदर के सेनापति एक थे सेल्यूकस। सेल्यूकस की तीसरी पीढ़ी का वंशज था ये। तो ये बात आप लोगों को याद रखनी है कि ये सेल्यूकस के वंशज हैं। कौन? डेमेट्रियस तीसरी पीढ़ी का वंशज है और सिकंदर का सेनापति आपका सेल्यूकस था। ये बातें आपको याद रखनी है। और ये जो सेल्यूकस है, सेल्यूकस के बारे में एक बात है कि ये पश्चिम तथा मध्य एशिया में इसने क्या किया था? विशाल साम्राज्य का निर्माण कर दिया था। पश्चिम और जो सेंट्रल एशिया है आपका, वेस्टर्न और सेंट्रल एशिया में इसने एक बहुत बड़ा साम्राज्य कायम किया था। और ये सिकंदर के साथ भी आया था जब सिकंदर भारत पे आक्रमण किया था, लेकिन बाद में जब लौट गया था तो सिकंदर की तो डेथ हो जाती है। फिर उसका जो साम्राज्य है वो यही संभालता है और ये सेंट्रल एशिया वाले क्षेत्र में रहता है, इसीलिए इन चीज़ों को, इन लोगों को हिन्द यवन शासक बोल दिया जाता है बाद में। और इनकी जो राजधानी होती है वो राजधानी होती है साकल, या फिर उसको सियालकोट भी बोलते हैं। साकल को ही सियालकोट बोलते हैं। और ये जो सियालकोट साकल है ये आपके तक्षशिला वाले क्षेत्र में पड़ता है। जो आपका भारत का जो पहले तक्षशिला था वो आपका वही आपका क्षेत्र सियालकोट या साकल बोला जाता था। अब क्या हुआ था? हुआ ये था कि जब सेल्यूकस वगैरह ये लोग कमज़ोर हो गए थे, क्या सेल्यूकस क्या हो गया था? कमज़ोर हो गया था, तो डायडोट्स ने क्या किया था? बैक्टीरिया को स्वतंत्र साम्राज्य घोषित कर दिया था। क्या कर दिया था? एक फ्री स्वतंत्र, मतलब क्या है, एकदम राज्य घोषित कर दिया था, साम्राज्य घोषित कर दिया था, फ्री एम्पायर अपना निर्माण कर दिया था इसने। किसने? डायडोट्स ने। कब? जब सेल्यूकस कमज़ोर हो चुका था, धीरे धीरे सेल्यूकस पतन पे जा रहा था, तब इसने ऐसा किया था। बाद में क्या हुआ, ये जो डायडोट्स है इसकी भी क्या हुई थी, दो शाखाएं बन गई थी। एक आपकी डेमेटेरियस शाखा बनी थी और एक आपकी क्या है, यूक्रेटाइड। क्योंकि ये जो डेमेटेरियस है ना, ये आपका इन्हीं शाखाओं में से तो निकल के आया है जो सेल्यूकस के कमज़ोर होने पर बनी थी, सेल्यूकस के कमज़ोर होने पर बनी थी। और वो किसने किया था? डायडोट्स ने इसे स्वतंत्र कर दिया था। तो ये डायडोट्स क्या था, सेल्यूकस के कमज़ोर होने पर जो दो शाखाएं बनी थी उन्हीं में से आपका एक डायडोट्स था। अब ये दो जो दो शाखाएं आपकी डेमेट्रियस और यूक्रेटाइड शाखा, इनको पढ़ते हैं, इनके बारे में देखते हैं इनके कौन-कौन से राजा हुए हैं। तो देखिए यहाँ पे कौन-कौन से राजा हुए हैं, यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। जो डेमेट्रियस शाखा है इसके जो राजा हुए हैं वो आपके शासक हुए हैं, एक तो अपोलोडोट्स हैं, क्योंकि ये यूनानी लोग हैं तो इनके नाम भी ऐसे ही होंगे, अगालोक्लीज हैं और मिनांडर जिनको मिलिंद भी बोला जाता है। तो ये आपके क्या हैं, डेमेट्रियस शाखा के आपके क्या हैं, कुछ राजा हैं, कुछ शासक हैं। और यहाँ पे एक आपकी यूक्रेटाइड है। सबसे पहले मैं इसको, पहले इसको ही बताता हूँ आपकी डेमेटेरियस शाखा को, बाद में यूक्रेटाइड के बारे में बात करते हैं। क्या है यहाँ पे, यहीं पे आप ध्यान रखना अपना किस पे, डेमेटेरियस पे। इसमें जो एक शासक है आपका क्या है, अगालोक्लीज। इसने क्या किया था, कृष्ण और बलराम के सिक्के जारी कराए थे। क्या, कृष्ण और बलराम के सिक्के इसने क्या कराए थे, जारी। और ये जो अपोलोडोरस है इसके बारे में कोई भी खास जानकारी नहीं मिलती है, इसलिए मैंने उसको स्किप करने की कोशिश की है। सिर्फ आप उसका नाम याद रख सकते हैं। अभी अगालोक्लीज के बाद एक शासक आते हैं मिनांडर, जिसको मिलिंद भी बोला जाएगा। और मिनांडर ये जो शासक है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में मैं आपको क्या ही बताऊं। ये क्या है, सबसे प्रतापी तो राजा है डेमेट्रियस शाखा का। हिंद यवन आक्रमण में सबसे शासक अगर कोई बोला जाए, सबसे प्रतापी, तो वो आपका मिनांडर बोला जाएगा। मिनांडर, इसीलिए तो मैंने कहा है यवन, हिंद यवन इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि मिनांडर वहाँ पे होता है और मिनांडर बहुत शक्तिशाली राजा हुआ है। और ये हिंद यूनानी शासक था, सबसे प्रतापी शासक था। इसने क्या किया था, सिकंदर से भी ज़्यादा भूभाग जीता था। उस सिकंदर की बात कर रहे हैं जिसने विश्व विजय का सपना लेके चला था और उसने लगभग लगभग विश्व को जीतने की कोशिश भी की थी और कुछ हद तक वो इसमें कामयाब भी हो गया था, लेकिन भारत में आके ये सपना उसका टूट जाता है। तो उसकी टक्कर दी थी किसने, मिनांडर ने। उससे भी ज़्यादा भूभाग क्षेत्र इसने जीत लिया था। और इसको क्या है, भारत में एक व्यक्ति मिलते हैं नागसेन, जो कि बौद्ध भिक्षु होते हैं, उससे इनकी वार्ता होती है। वार्ता बोले तो इनकी डिस्कशन होती है, ये एक दूसरे से प्रश्न पूछते हैं, एक दूसरे से नहीं बल्कि जो मिलिंद होते हैं ये बौद्ध भिक्षु नागसेन से अपने प्रश्न पूछते हैं, इनके कुछ डाउट्स होते हैं, वो इनको क्या कर देते हैं, सॉल्व कर देते हैं नागसेन। और उस जो डाउट सेशन है उनका एक तरीके से जो डिस्कशन है उनका, उसको एक किताब में दर्ज कर लिया गया है। उस किताब का नाम रखा गया है मिलिंद पन्नू। और ये मिलिंद पन्नू क्या है, एक बौद्ध ग्रंथ है जिसमें मिनांडर और आपकी क्या है नागसेन की चर्चा की गई है। इन्हीं के बारे में जो प्रश्न है, जैसे कि मिलिंद के प्रश्न इसमें दिए गए हैं, बाद में इसने बौद्ध धर्म को स्वीकार कर लिया था मिनांडर ने। ये सारी बातें आपको इस, इस पुस्तक में आपको मिल जाएंगी। अब ये जो मिनांडर था इसकी कुछ उपाधियां थीं, जैसे कि आपकी हमकस थी, एक सोटर थी, ये आपकी मिनांडर की उपाधियां हैं। इसने क्या है, सोने के सिक्के भी चलवाए थे। और सोने के सिक्के की बात जब भी आए तो आप लोग याद रखना हिंद यवन ही वो लोग हैं जिन्होंने सोने के सिक्के चलवाए थे। अभी मैं आगे भी बताऊंगा इस चीज़ को। अब क्या देख लेते हैं दोस्तों, जो यूक्रेटाइड शाखा है इसके बारे में हम आप लोगों को बताते हैं। क्या है कि इसका जो इस, इस मतलब जो शाखा है इसका जो राजा हुआ है वो हेलियो, हेलियोक्लीज हुआ है। और हेलियोक्लीज का जो उत्तराधिकारी है वो एंटियालकीड्स है। और एंटियालकीड्स ये शुंग वंश के शासक बागभद्र के दरबार में क्या करते हैं, जो मैं फिर से बोल देता हूँ, जो एंटियालकीड्स हैं इन्होंने भारत में जो उस समय शुंग वंश का शासक चल रहा था और शुंग वंश के राजा बागभद्र थे, उनके यहाँ एक क्या राजदूत भेजा था। और ये हमने पिछली क्लास में भी कवर कराया आप लोगों को, जब शुंग वंश के बारे में बताया है। किसको भेजा था? हेलियोडोरस को भेजा था। और इसी हेलियोडोरस ने विदिशा में गरुड़ स्तंभ की स्थापना भी करवाई थी और इसने भागवत धर्म को स्वीकार भी किया था। ये मैं आप लोगों को बता भी चुका हूँ। अब अंतिम शासक क्या होता है इसका? हार्मिकस होता है। देखिए यहाँ पे मैं आप लोगों को एक चीज़ क्लियर करा ही देता हूँ, वरना आप लोग इसमें कंफ्यूज भी हो सकते हैं। क्या कंफ्यूज होंगे कि यहाँ पे जो हमिकस है इसकी उपाधि है और इसी हमिकस उपाधि के नाम पे हार्मिकस एक शासक होता है जो कि इसका अंतिम शासक है। और ये उपाधि मिनांडर की है और ये अंतिम शासक क्या है? हार्मिकस। इसको कुजुल कडफिसस ने हरा दिया था। और ये कुजुल कडफिसस कौन था? ये कुजुल कडफिसस जो था ये आपका कुषाण वंश का शासक था, जिसने क्या है इसको हरा दिया था। आगे हम इसको पढ़ेंगे भी। तो बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि आगे क्या चीज़ें हैं और उनको पढ़ने की कोशिश करते हैं कि इनकी जो हिन्द यवन है इनके बारे में जो भी हमें तथ्य हैं वो पढ़ लेते हैं एक बार। क्या है हिन्द यवन शासकों का भारत पर प्रभाव पढ़ लेते हैं। क्या है भारत पर इनका क्या प्रभाव पड़ा? जब ये भारत में कोई भी व्यक्ति कहीं पे आता है तो वो अपना प्रभाव छोड़ के ही जाता है और वहाँ से जो उस पर प्रभाव पड़ता है उसको भी हम देख लेते हैं कि वो अगर कुछ पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, देखते हैं एक बार। सबसे पहली बात तो क्या है, हालांकि प्रभाव तो पड़ता है, भले ही यहाँ पे मैं लिख के लाया हूँ कि नहीं लाया हूँ। मुद्रा लिपि क्या है? मुद्रा लिपि यहाँ पे क्या है, जो मुद्रा पे लिपि का जो एक सिस्टम चालू हुआ था ना, मुद्राओं पे कुछ लिखने का, वो आपका हिन्द यवन राजाओं से ही आपका चालू होता है। और यहाँ पे क्या मिलता है, राजाओं के नाम मिलते हैं, जिससे उनकी वंशावली का पता लगता है कि ये किस वंश का राजा था, मिनांडर किस वंश का राजा था, एलियोक्लीज किस वंश का राजा था, अगालोक्लीज किस वंश का राजा था। तो ये सारी बातें क्या हैं, हिन्द यवन शासकों ने ही चलाई थी। सबसे पहले क्या है, सोने के सिक्के इन्हीं लोगों ने चलाए थे। किसने? हिन्द यवन लोगों ने ही चलवाए थे। और क्या इनके बारे में मिलता है, कैलेंडर का जो कैलेंडर होता है ना, सप्ताह में एक कैलेंडर आता है ना हमारा, क्या कैलेंडर, जैसे seven days, Sunday Monday Tuesday जो भी आते हैं, सोमवार बुधवार मंगल, ये ये सारी की सारी चीज़ें आपकी किसने चलाई थी। जो साल के तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, बावन सप्ताह होते हैं, ये आपके किसने चलाए थे? ये आपके हिन्द यवन शासकों ने ही चलाए थे। इन्हें इन्होंने ही इसका आविष्कार किया है। और जो पर्दा प्रथा थी, पर्दा प्रथा आप जानते हैं ना, पर्दा प्रथा जो औरतें पर्दा करती हैं अपने चेहरे को ढांक कर, वो पर्दा प्रथा भी क्या है, इन्होंने ही चलाई थी। तो इनको क्या है, पर्दा प्रथा का जनक भी बोला जाए तो अगर कुछ भी ऐसा नहीं होगा कि कुछ अचरज की बात कर दी है, क्योंकि इन्होंने ही पर्दा प्रथा की शुरुआत की थी। और इस पर्दा प्रथा को क्या बोलते थे, वो यवनिका बोलते थे। यवन लोग इसको यवनिका बोलते थे। बारह राशियां जो हम डेली के डेली अखबार में पढ़ते हैं, मेष है, सिंह है, तुला है, मे मिथुन है, ऐसी जो आपकी होती है ना राशियां, आप समझ ही रहे होंगे कि मैं क्या बात कर रहा हूँ। तो वो भी आपकी इन्होंने ही शुरुआत की थी।
हिंद यवन ने पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत में जो पश्चिम और उत्तर का जो भारत है उसमें एक कला चलाई थी। क्या चलाई थी? यूनानी कला चलाई थी। और इस कला को क्या बोलते थे वो लोग? हेलेनिस्टिक आर्ट बोलते थे। क्या बोलते थे? हेलेनिस्टिक आर्ट वो लोग कहते थे इसको। और जो भारत में चल रही थी, पूरे भारत में, वो आपकी क्या थी? गांधार कला चल रही थी। हालांकि चलाई तो इन्हीं ने थी, क्या है, इन्होंने ही चलाई थी, लेकिन जो आपके पश्चिम उत्तर के प्रांत हैं वहाँ पे हेलेनिस्टिक आर्ट कहते थे और यहाँ पे भारत में आपको उसको गांधार कला बोला गया था। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को याद रखना है कि यूनानी कला किसे कहते हैं, हेलेनिस्टिक आर्ट किसे कहते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि सोने के सिक्के सबसे पहले किसने चलवाए, मुद्रा पर जो राजाओं का मतलब मुद्रा जो होती है ना, उस पर लिपि का जो आविष्कार किया है वो इन्होंने ही किया है, कैलेंडर है, पर्दा प्रथा, ये सारी बातें इन्होंने ही की हैं। तो आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं हमें किसको पढ़ना है। आगे जो हैं वो शक शासक हैं। यवनों के बारे में इतनी ही जानकारी आपके लिए सफिशेंट होती है। अगर आप history पढ़ रहे हैं, एग्जाम की दृष्टि से पढ़ रहे हैं, तो उतना आपके लिए बहुत होता है। तो अब हम क्या है, शक जिनको सीथियन बोला जाता था, जिस तरह से आपके हिंद यवन को बैक्टीरियन बोला जाता था, वैसे ही शकों को सीथियन बोला जाता था। तो ये बात आप लोग याद रखना कि सीथियन किसको बोला गया है, शकों को बोला गया है। अब हम यहाँ पे आपको एक चीज़ दिखा देते हैं, ये शक जो थे वो कहाँ पे आए थे, ये आप लोग देखिए। यहाँ पे, यहाँ पे ये आपको जो ग्रीन ग्रीन आपका एरिया दिख रहा है, ये आपका शकों का एरिया है। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको समझा ही देता हूँ कि ये जो ग्रीन ग्रीन है आपके क्या है, ये शक थे। यहाँ पे, यहाँ पे ये शक रहते थे। और ये इसके नीचे आप लोगों को ये वाला इंडिया का मैप दिख रहा होगा। तो मतलब ये कहाँ से आए थे आप लोगों को यहाँ पे देख ही रहा होगा, कहाँ से, सेंट्रल एशिया वाले ही क्षेत्र से ये भी लोग आने की कोशिश कर रहे थे या आए थे। अब यूनानियों के बाद यहाँ पे क्या लिखा है, यूनानियों के बाद भारत में शकों ने आक्रमण किया। अब इंडिया है, इंडिया तो एक क्या है, सोने की चिड़िया थी, उसको तो तरह तरह के लोग लोग जो हैं लूटने आएंगे ही। तो कहीं यवन आएंगे, तो कहीं शक आएंगे, तो कहीं कुषाण आएंगे, अलग अलग तरह के लोग आएंगे, क्योंकि उनको पता लगता था कि अरे वहाँ पे बहुत दौलत है, चलो वहीं चलते हैं। और उस समय तो यही आपका एक सिस्टम था। तो क्या है, भारत में शकों ने आक्रमण किया यवनों के बाद। और शक क्या थे, ये मध्य एशिया से आए थे। यहाँ पे मैंने आप लोगों को दिखा भी दिया है। संस्थापक इनका कौन था, मोगा था। पहला शासक बहुत इंपॉर्टेंट होता है, पहला शासक आपका बहुत इंपॉर्टेंट होता है, मोगा था। और शकों की तो थी वो पांच आपकी क्या थी, शाखाएं थी। एक तो पहला शासक, एक उनका प्रतापी शासक और एक उनका अंतिम शासक। ये जो होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो यहाँ पे जो इनकी शाखाएं थी वो पांच थी। एक आपकी अफगानिस्तान में थी और बाकी जो चार थी वो आपकी कहाँ पे थी, भारत में, जैसे पंजाब में थी, मालवा वाले क्षेत्र में थी, मालवा वाले क्षेत्र में थी, और आपकी कहाँ पे थी, उत्तरी क्षत्रप जो कि तक्षशिला से मथुरा तक फैले हुए थे, अभी इनको पढ़ाऊंगा मैं। और पश्चिमी क्षत्रप ये नासिक से उज्जैन तक थे, ये भी पढ़ाऊंगा। और इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट शासक हुआ है पश्चिमी क्षत्रप में, वो रुद्रदामन हुआ है। रुद्रदामन का जो संबंध है पश्चिमी क्षत्रप से, पश्चिमी शाखा से है, ये आप लोग याद रखना है, जो नासिक से उज्जैन तक फैली हुई थी। अब पढ़ते हैं आगे और इनकी शाखाओं के बारे में पढ़ते हैं। फिलहाल एक चीज़ यहाँ पे जो तक्षशिला है, यहाँ से एक पॉइंट निकल के आता है कि तक्षशिला का पहला शासक कौन था, वो माउस था। क्या था? पहला शासक आपका माउस था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे हमको क्या है, मथुरा के शकों के बारे में पढ़ना है, नासिक के शकों के बारे में पढ़ना है, तो एक एक चीज़ को कवर करते हुए चलते हैं। मथुरा के शासक, मथुरा का जो प्रथम शासक था उसको राजुल कहते थे या फिर राजुल उसका नाम था, राजुल या फिर राजउल, ये बात आपको याद रखनी है। अब मथुरा के जो शक थे, मथुरा के शक पहले ये मालवा के शक थे, तभी तो मथुरा से मालवा तक की बात की गई है। मथुरा के जो शक थे पहले भी मालवा के थे, बाद में क्या हुआ था, बाद में आपका क्या होता है, इन्हें सत्तावन बीसी में विक्रमादित्य ने हरा दिया था। हालांकि ये मालवा के शक थे, लेकिन इनको जब सत्तावन बीसी में विक्रमादित्य नाम का एक राजा आता है और वो इनको हरा देता है, तभी ये मथुरा भाग गए थे और मथुरा भाग गए थे। और ये जो आपका सत्तावन बीसी में विक्रमादित्य ने इनको हराया था, तो यहीं से विक्रम संवत स्टार्ट हो जाता है सत्तावन बीसी में। और ये क्या है, ये शुरू हुआ जो कि शकों पर विक्रमादित्य की विजय से शुरू हुआ था, इसका ये प्रतीक था। सत्तावन बीसी में जो विक्रमादित्य ने इनको हराया, वहीं से आपका क्या है, Shaka samvat स्टार्ट हो जाता है। तो ये बात आप लोगों को याद रखना है कि Shaka samvat विक्रमादित्य सत्तावन बीसी में शकों पर विजय की थी, इससे स्टार्ट होता है। नासिक, नासिक के आपके शक, नासिक के जो शक थे, इनका जो अन्य नाम था वो क्या था, क्षैरातक। क्षैरातक नहीं, क्षैरात शक था। क्या था, क्षैरात शक इनको बोला जाता था। और जो इनका प्रमुख शासक हुआ है वो नहपान हुआ है। और इस नहपान के बारे में मैं जब आपको पढ़ा रहा था आंध्र सातवाहन वंश, तो वहाँ पे मैंने सतकर्णी के बारे में बताया था। जोगल थम्बी कुछ अभिलेख मिले थे, वहाँ से तेरह हज़ार दो सौ पचास आपके क्या थे, सिक्के मिले थे, मृदभांड मिले थे। तो वहाँ से मैंने आपको बताया था कि गौतमीपुत्र सतकर्णी जब मैं बता रहा था तो वहाँ पे नहपान और इनके गौतमीपुत्र सतकर्णी के कुछ सिक्के मिले थे जिस पे दोनों का नाम लिखा हुआ था, तो वहाँ से मैंने आप लोगों को बताया था। और इसमें क्या हुआ था, जोगल थम्बी के जो सिक्के मिले हैं इसमें गौतमी पुत्र सतकर्णी ने इसकी हत्या कर दी थी नहपान की। ये जानकारी भी आपको मिलती है कहाँ से, जोगल थम्बी के सिक्कों से या वहाँ के अभिलेखों से। तो आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं।
जो शासक हैं वो कहाँ के हैं? उज्जैन के शासक हैं। उज्जैन के शासक के बारे में पढ़ते हैं और ये उज्जैन के शासक बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इनको कादर्मक शक बोला जाता था। तो पूछ भी अगर आपसे पूछ भी लिया जाए कि कादर्मक शक शासक कौन थे, तो ये उज्जैन के शासक थे, कादर्मक शक शासक। और इन्हीं उज्जैन के शासकों में आपका जो रुद्रदामन है वो भी आता है। अब इनके प्रमुख शासक देख लेते हैं। प्रथम जो शासक था वो चष्टन था। आप लोगों को पता होना चाहिए कि प्रथम शासक कौन था, चष्टन था। प्रथम शासक आपका चष्टन था। और जो सबसे प्रतापी शासक था वो आपका कौन था? रुद्रदामन था। और रुद्रदामन क्या था? ये पश्चिमी क्षत्रप था। और पश्चिमी क्षत्रप क्या थे? नासिक से उज्जैन तक फैले थे। तो ये बात आपको याद रखनी है। अब रुद्रदामन की बात आई है तो रुद्रदामन का जब भी नाम आए आप उससे एक चीज़ याद करने की कोशिश करना, जूनागढ़ का अभिलेख। और जब भी जूनागढ़ अभिलेख आए तो वहाँ से याद करने की कोशिश करना कि सुदर्शन झील का भी जिक्र मिलता है जूनागढ़ अभिलेख में। तो सबसे पहले पढ़ते हैं जूनागढ़ अभिलेख। जूनागढ़ अभिलेख आपका गिरनार में स्थित है और ये क्या है? शुद्ध संस्कृत में है। और ये कहाँ पे है आपका? ये मध्य प्रदेश में है आपका जूनागढ़, जो आपका गिरनार अभिलेख है। सबसे बड़ा अभिलेख है आपका संस्कृत में जारी किया गया और शुद्ध संस्कृत, एकदम कोई भी एक पॉइंट भी आपका अन्य भाषा का नहीं लिया गया है, टोटली आपका संस्कृत का है। अब यहाँ पे क्या है, जो रुद्रदामन है, रुद्रदामन के एक राज्यपाल थे सुविशाख। उन्होंने सुदर्शन झील का क्या कराया था? पुनर्निर्माण कराया था। निर्माण नहीं कराया था दोस्तों, पुनर्निर्माण कराया था। पुनर्निर्माण, निर्माण अलग चीज़ है और पुनर्निर्माण अलग चीज़ है। मैं आप लोगों को बताता हूँ कि निर्माण और पुनर्निर्माण क्या है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सुदर्शन झील की बात आई है तो जब भी सुदर्शन झील की बात आएगी मैं ये पॉइंट आपके लिए लेके आऊँगा, जहाँ जहाँ भी आपकी अगर ये बात आती है तो क्या है, ये चार बार ही बात आएगी और मैं चारों बार लेके आऊँगा। चंद्रगुप्त मौर्य, राज्यपाल पुष्यगुप्त। चंद्रगुप्त के जो राज्यपाल थे वो पुष्यगुप्त थे और उन्होंने सुदर्शन झील का क्या कराया था? निर्माण कराया था। समझ गए आप। फिर उसके बाद में अशोक, अशोक ने इसका पुनर्निर्माण कराया था। पुनर्निर्माण बोले तो उसमें कुछ एक्स्ट्रा काम कराया होगा, कुछ चीज़ें निकलवा दी, जैसे कि नहरें यहाँ पे निकलवा दी। और जो अशोक के राज्यपाल थे, ये राज्यपालों से बड़े क्वेश्चन आते हैं, तो इनको बात, इनको आप याद कर लेना। राज्यपाल जो आपके अशोक के थे वो तुषास्प थे। रुद्रदामन जिनको मैं पढ़ा भी चुका हूँ, सुदर्शन झील का पुनर्निर्माण इन्होंने भी कराया। क्या कराया था इन्होंने? बाढ़ से जो बा-, बाढ़ से बांध उनका टूट गया था नहर का, तो उसको इसने क्या कराया था? मरम्मत करा दिया था। उसके बाद में जो एक लास्ट आपके शासक आते हैं स्कंदगुप्त, उनके जो राज्यपाल होते हैं पर्णदत्त होते हैं, उन्होंने भी इसका पुनर्निर्माण कार्य कराया था।
तो आप लोगों को ये बात समझ में आ चुकी हो कितने लोग आपके हैं, कितने राजा हैं जो आपके इस सुदर्शन झील से कनेक्टेड हैं। और कभी भी आपसे क्वेश्चन ये भी पूछ लिया जाता है कि इनके राज्यपालों को मिलाइए, मिलान करने को दे दिया जाता है। कभी आपसे क्वेश्चन ये पूछ लिया जाता है इनमें से कौन है जो सुदर्शन झील से संबंध नहीं रखता है, उसमें दे दिया चंद्रगुप्त, अशोक, रुद्रदामन, समुद्रगुप्त। तो आपको पता होना चाहिए कि समुद्रगुप्त इनमें नहीं है, क्या है, स्कंदगुप्त है। आप वहाँ पे कंफ्यूज हो सकते हैं, इसलिए मैंने आपको एक हिंट भी दे दिया है। अब आगे पढ़ते हैं, आगे क्या पढ़ते हैं, अंतिम शक शासक के बारे में पढ़ते हैं। जो अंतिम शक शासक हैं मालवा के शकों में अंतिम शक शासक रुद्र तृतीय था। जो मा अभी हमने उज्जैन के पढ़े जिसमें रुद्रदामन था, और मालवा के शक वही जो आपके विक्रमादित्य ने उनको मार भगाया था, जो कि मथुरा में चले गए थे, वहीं का एक व्यक्ति भी बच गया था और उसका नाम क्या था, रुद्र तृतीय नाम था उसका। और रुद्र तृतीय जिसे विक्रमा, जिसे गुप्त शासक, ये रुद्र तृतीय कौन है, एक तो आपके रुद्रदामन है, एक आपके क्या है, रुद्र तृतीय हैं। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात, ये जो रुद्र तृतीय है जिसे गुप्त शासक चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने मारकर प्रथम बार मालवा क्षेत्र में व्याघ्र शैली में चांदी के सिक्के चलवाए थे। बात इंपॉर्टेंट है, थोड़ी लंबी है, थोड़ी मतलब अटपटी है आपको पत, लेकिन पढ़ना है क्या। मालवा के शकों में अंतिम शक शासक रुद्र तृतीय था और इस रुद्र तृतीय को गुप्त शासक विक्रमादित्य ने यानी कि चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने मारकर प्रथम बार मालवा क्षेत्र में व्याघ्र शैली में सिक्के चलाए थे और वो चांदी के सिक्के जारी कराए थे। तो पूछा जाए व्याघ्र शैली में जो सिक्के चलाए थे वो किसने चलाए थे, तो वो आपके चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने चलाए थे। और मैं इसको भी पढ़ाऊंगा आगे, जो नेक्स्ट हमारा चैप्टर आने वाला है वो गुप्त साम्राज्य के लेके ही है, तो वहाँ पर भी इसकी जानकारी आपको मैं दूंगा। फिलहाल तो अभी यहाँ पे इतनी दे दिए। अब हम आगे बढ़ते हैं, आगे एक वंश आता है उसको पढ़ लेते हैं। क्या वंश है आपका, पहलव वंश। और इसके बाद में जो वंश आ रहा है उसको आप बिल्कुल भी स्किप करने की कोशिश नहीं करना, बहुत इंपॉर्टेंट वंश आ रहा है कुषाण वंश। इसको इस लाइन में ख़त्म करते हैं, यही एक मतलब एक सी एक ही स्लाइड में ये ख़त्म हो जाएगा। क्या है पहलव वंश, जिसको पार्थियन बोला जाता था। जिस तरह से हिंद यवन बैक्टीरियन कहलाते थे, जिस तरह से आपके शक सीथियन कहलाते थे, उसी तरह से आपके पहलव आपके पार्थियन कहलाते थे। तो ये बातें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। मिलान करने को भी दे दिया जाता है कि पहलव पार्थियन, मतलब इस तरह से मिलान कर दिया कि दिया जाए, चारों के नाम दिए जाएंगे तीनों के, और आपको मिलान करना होता है। फिर क्या है, अब यहाँ पे स्टार्ट ही कर देते हैं। क्या है, भारत में पार्थियन साम्राज्य यानी कि पहलव साम्राज्य का जो वास्तविक संस्थापक है वो मिथ्रेडेट्स है। कौन है? मिथ्रेडेट्स प्रथम। ये आपका क्या है, पार्थियन साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक है।
और इस वंश का सबसे प्रतापी और प्रसिद्ध शासक आपका गोंडोफर्नीज हुआ है। किसका? पहलव वंश का। तो ये बातें आपको पता होनी चाहिए कि पहलव वंश का प्रथम शासक कौन है और प्रतापी शासक कौन है। तो प्रतापी तो गोंडोफर्नीज हो गया, प्रथम आपका मिथ्रेडेट्स हो गया। अब यहाँ पे क्या है, ये मूल रूप से क्या थे, ये परथिया थे यानी ईरानी थे। ये सारे के सारे वहीं एक ही क्षेत्र से आए थे। कहाँ से आए थे? ईरान वाले, मध्य एशिया से, ये वहीं से आपके आए थे। तो लेकिन चीज़ें अलग अलग थीं, नाम उनके अलग अलग थे। इनको परथिया बोला जाता था या ईरानी भी बोला जाता था। और इनकी जो राजधानी थी, देखो इनको भी राजधानी क्या मिली थी, तक्षशिला ही मिली थी। जैसे अभी हमने पिछली उसमें पढ़ा था स्लाइड में कि आपके जो कौन से हिंद यवन थे, उनकी राजधानी क्या थी, साकल थी, जो कि सियालकोट, वो भी तक्षशिला वाले क्षेत्र में ही थी ना। अब गोंडोफर्नीज के शासनकाल में एक सेंट थॉमस नाम का पादरी आता है। किसके काल में आता है? गोंडोफर्नीज, जो कि सबसे प्रतापी शासक है आपके पहलव वंश का। एक सेंट थॉमस नाम के पादरी आते हैं और ये क्यों आते हैं? ईसाई धर्म का प्रचार करने के लिए। कहाँ? भारत में ईसाई धर्म का प्रचार करने के लिए। तो अब बाद में क्या होता है, बाद में वह दक्षिण में चले जाते हैं। दक्षिण वाले क्षेत्र में, भारत का जो दक्षिण का इलाका है वहाँ चले जाते हैं, तमिलनाडु में। और तमिलनाडु में इनकी क्या कर दी जाती है, हत्या कर दी जाती है किनकी, सेंट थॉमस नामक पादरी की। तो इस प्रकार आपको क्या है, पहली शताब्दी इकाई में भारत में ईसाई धर्म आया था। अगर आपसे पूछा जाए कि पहली बार भारत में ईसाई धर्म कब आया था, तो आपको याद रखना है पहलव वंश के राजा हुए थे गोंडोफर्नीज, उनके काल में सेंट थॉमस नाम का एक पादरी आया था जिसने ईसाई धर्म को भारत में फैलाने की कोशिश की थी। बाद में वो तमिलनाडु के क्षेत्र में गया तो तमिलनाडु में इसकी हत्या कर दी गई थी। तो ये बात आपको याद रखना है, पहली बार भारत में ईसाई धर्म। पार्थियन राजाओं के जो सिक्के थे, सिक्कों पर धार्मिक उपाधियां उत्कीर्ण रहती थीं, तो ये बात आपको पता होनी चाहिए, इनके सिक्कों पर धार्मिक उपाधियां थीं। पहलव वंश यानी पहलव राज्य का जो अंत होता है वो कुषाणों ने कर दिया था। जो नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं उन्होंने ही इसका अंत कर दिया था। और इतिहास में ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि कोई भी वंश आता है तो एक वंश को हटा के आता है या उस वंश को कमज़ोर कर दिया जाता है, यानी कमज़ोर हो जाता है, तब एक नया वंश उभर के आता है। तो ये बात आपको याद रखना है। तो इनकी जो मतलब अंत किया था वो कुषाणों ने किया था। अब हम जो पढ़ने वाले हैं कुषाणों को पढ़ने वाले हैं। आप बिल्कुल तैयार हो जाइए, बिल्कुल बेफिक्र हो जाइए और अपनी कॉपी और कलम अगर आपके पास है तो चीज़ें नोट भी कर सकते हैं। हालांकि मैं इसके पीडीएफ तो आपको देता ही हूँ और ऐसी पीडीएफ तो आपको पता ही है कोई नहीं दे सकता आपको। तो शुरू करते हैं, क्या है कुषाण। तो कुषाणों को हम शुरू करते हैं, क्या है कुषाण क्या है? ये कुषाण आपके क्या हैं? ये यूची या तोखरी वंश भी इनको बोला जाता है। कुषाण वंश को ही आपका क्या बोला जाता है? यूची या फिर तोखरी वंश, क्योंकि ये यूची जनजाति के थे। अभी पढ़ते हैं, सबसे पहले इनके राजाओं के बारे में पढ़ते हैं कि कुजुल कडफिसस, जिसने क्या किया था? हर्मिकस को ख़त्म किया था। और हर्मिकस आपका कौन था? हिंद यवन शासक था, जिसको क्या है कुजुल कडफिसस ने ख़त्म कर दिया था। क्योंकि शासक तो बहुत दूर तक रहते हैं, बहुत दिनों तक रहते हैं, लास्ट उनका ख़त्म नहीं हो पा रहा है। तो बाद में कुषाण वंश के शासक कुजुल कडफिसस ने जब उनको समाप्त कर दिया था, तब क्या हुआ था, आपका कुषाण वंश की स्थापना होती है। और बाद में एक व्यक्ति आते हैं बिम कडफिसस, जो कि इसके वास्तविक संस्थापक भी बोले जाते हैं। कनिष्क आते हैं, ये इसके क्या हैं, सबसे प्रतापी और सबसे महत्वपूर्ण राजा होते हैं। वासुदेव जो कि अंतिम शासक होता है। शासक तो बहुत आते हैं, हम सिर्फ इम्पोर्टेंट राजाओं को ही पढ़ते हैं अपने मतलब इतिहास में, क्योंकि उन्हीं का क्या होता है, उन्हीं का हिस्ट्री जो है पढ़ने के लायक होता है। बाकी तो राजा तो बहुत आते हैं। तो शुरू करते हैं, क्या शुरू करते हैं? सबसे पहले कजुल कडफिसस को ही पढ़ लेते हैं। कुजुल कडफिसस जो हैं ये कौन है? कुजुल कडफिसस। कुषाण जो थे ये भी मध्य एशिया से आए थे। तो ये सारे के सारे आपने देखे कहाँ से आए थे? मध्य एशिया या फिर ईरान से आए थे, और ये ईरान भी मध्य एशिया में ही आता है। कुषाण यूची जनजाति के थे, इसीलिए इनको यूची या तोखरी वंश भी बोला गया है। संस्थापक आपका कुजुल कडफिसस था। तांबे के सिक्के चलवाए थे इसने, किसने? कुजुल कडफिसस ने तांबे के सिक्के चलवाए थे। इनकी राजधानियाँ आपकी दो थी, एक तो आपकी पुरुषपुर जिसको पेशावर बोला जाता है, एक आपकी मथुरा। तो ये दो इनकी राजधानियाँ हैं, ये बात आपको याद रखना है। आप यहाँ पे मैप में देखिए, देखिए यहाँ पे मैप में आप क्या देखिए, ये कुषाण एम्पायर है। ये अब आपका क्या है, सबका सब कुषाण एम्पायर है। जो आपका ग्रीन वो है, ब्लू ब्लू आपको दिख रहा है, ये आपका सारा का सारा कुषाण एम्पायर है। और आपको पता है ये वाला जो हिस्सा है ये आपका क्या है, ये इंडिया का, ये गुजरात वाला हिस्सा आपको दिख ही रहा है, तो ये भी आपका इंडिया का ही हिस्सा है। तो यहाँ पे आपका क्या था, ये कुषाण थे, और यहाँ पे नीचे भी आपका इंडिया ही है। तो आगे बढ़ते हैं और भी राजाओं को देखते हैं। उसके बाद जो आता है बिम कडफिसस, क्योंकि इनका यही क्रम है। तो बिम कडफिसस जब आता है, इसको वास्तविक संस्थापक बोला जाता है। किसको? कुषाण वंश के वास्तविक संस्थापक बिम कडफिसस को बोला जाता है। और बिम कडफिसस ने क्या है, सोने तांबे के सिक्के चलवाए थे, सोने व तांबे के सिक्के चलवाए थे, जिन्हें द्विभाषीय मुद्रा भी कहा जाता है। इन पे दो भाषाओं की मुद्रा मिलती है, एक तो खरोष्ठी लिपि देखने को मिलती है और एक आपको यूनानी लिपि देखने को मिलती है। तो पूछा जाता है कि बिम कडफिसस ने जो सिक्के चलवाए थे उन पे कौन सी भाषाएं मिलती हैं। एक तो उनको दो भाषीय बोलते हैं और दो धातुओं के भी चलवाए थे, सोने व चांदी के, और दो लिपि थी यूनानी और खरोष्टी।
भीम कडफिसेस ये शैव धर्म का अनुयायी था। किस धर्म को मानता था ये? शैव धर्म। शैव धर्म यानी शंकर भगवान की पूजा करता था। और ये बात कहाँ से मिलती है? क्योंकि इसके जो सिक्के थे उन पे शिव की तस्वीर मिलती है, इसके जो सिक्के थे उस पर नंदी की तस्वीर मिलती है, इसके जो सिक्के थे उस पर बैल की आपकी मिलती है, उसके जो सिक्के थे उसमें त्रिशूल की आकृति मिलती है। तो इससे साबित होता है ये शैव धर्म को मानता था। और आदमी वही चीज़ें छपवाता है, वही चीज़ें बन पाता है जिसमें उसका कुछ इंटरेस्ट होता है या धार्मिक भावनाएं जुड़ी होती हैं या उसका अंतरात्मा से उसका कोई कनेक्टर होता है। तो आपको पता होना चाहिए शैव धर्म ये आपको मानता था कौन? भीम कडफिसेस। अब उपाधियां क्या थी इसकी, किसकी? भीम कडफिसेस की। इसे सम्राटों का सम्राट कहा जाता था क्योंकि ये वास्तविक सम्राट था। इसको सर्वलोकेश्वर कहा जाता था, इसको महेश्वर कहा जाता था क्योंकि ये भगवान शिव को मानता था, इसको महेश्वर। और सर्वलोकेश्वर भी इसीलिए कहा जाता था क्योंकि ये भगवान शिव को मानता था। और इसे सम्राटों का सम्राट भी कहा जाता था। तो ये बातें आप याद रखिएगा। आगे जो राजा आते हैं वो हैं आपके कनिष्क। अब कनिष्क को जब आप पढ़ रहे हैं तो आप दिल थाम के बैठिए, दिमाग को ओपन कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट राजा है, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। कनिष्क, कनिष्क जो कि अठहत्तर एडी में और 110 एडी तक रहता है कनिष्क। तो कनिष्क को पढ़ते हैं, इसको क्या है, रबैटक एक अभिलेख है, क्या है, रबैटक एक अभिलेख है, उसके अनुसार कनिष्क जो था भीम कडफिसेस का पुत्र था। ये जो अभी हमने पढ़ा ना, सबसे प्रतापी मतलब वास्तविक शासक आपका भीम कडफिसेस, उसी का पुत्र आपका क्या था, कनिष्क। और ये जानकारी आपकी रबैटक अभिलेख से मिलती है। कहाँ से मिलती है? रबैटक अभिलेख से मिलती है। कनिष्क कुषाण वंश का सबसे महान और प्रतापी राजा था। कनिष्क का राज्यारोहण तिथि अठहत्तर इकाई में हुआ था। यहीं से भारत में Shaka samvat की स्टार्टिंग होती है। देखिए Shaka samvat, आप शकों से कंफ्यूज मत होइएगा कि Shaka samvat शकों ने चलाया होगा। Shaka samvat कुषाणों ने चलाया था। विक्रम संवत आपका किसने चलाया था? आपका विक्रमादित्य ने चलाया था। अब गद्दी पर बैठने से पहले कनिष्क आपके क्या थे? ये तक्षशिला या के गवर्नर थे। जो तक्षशिला वाला जो क्षेत्र था वो बहुत इंपॉर्टेंट क्षेत्र था, वहाँ के ये गवर्नर थे। कौन? कनिष्क। तो ये बात आप याद रखना है। कनिष्क के समय जो साम्राज्य था वो आपका अफगानिस्तान में भी फैला था, सिंध वाले क्षेत्र में भी था, बैक्टीरिया में भी था जहाँ पे हिंद यवन थे, और पार्थिया भी था जहाँ पे आपके पहलव वंश के राजा हुआ करते थे। तो वहाँ पर भी ये लोग थे। कौन? क्योंकि ये जो थे, ये जो कुषाण वंश थे, ये आपके पहलव वंश को हटा के ही तो आए थे, अंतिम शासक का अंत करके ही तो आए थे ना। तो ये आपके क्या हैं, वहाँ पे सारा इन्होंने क्या है कब्जा कर लिया था, अफगानिस्तान, सिंध, बैक्टीरिया, पार्थिया सभी पर। अब इनकी जो उपाधियाँ मिलती हैं कनिष्क की, इनको द्वितीय अशोक कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इन्होंने बहुत साम्राज्य अपना फैला दिया था और बाद में ये बौद्ध धर्म को भी स्वीकार कर लेते हैं, इसीलिए इनको द्वितीय अशोक कहा जाता है। और इनको देवपुत्र भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? देवताओं के पुत्र इनको बोला जाता है। और यही वो व्यक्ति हैं जिन्होंने शुद्ध सोने के सिक्के जारी कराए थे। देखिए, अगर आपसे पूछा जाए सोने के सिक्के सबसे पहली बार किसने जारी कराए थे, तो आप हिंद यवन शासकों का नाम ले सकते हैं। हिंद यवन में आपके क्या हैं, उन लोगों ने क्या किया था, सबसे पहले सोने के सिक्के चलाए थे। लेकिन अगर शुद्ध सिक्कों की बात की जाए और सर्वाधिक सिक्कों की बात की जाए तो आपके क्या हैं, ये आपके क्या हैं, कनिष्क ने चलाए थे। यहाँ पे मैंने लिखा नहीं है कि सर्वाधिक सिक्के, लेकिन सर्वाधिक सिक्के आपके इन्होंने ही चलाए थे। आगे मैं शायद स्लाइड में लेके भी आया हूँ ये बात। तो शुद्ध सोने के सिक्के कनिष्क ने चलाए थे और ये सूर्य देवता हेलियोक्लीज का प्रतीक था आपका क्या, शुद्ध सोने के सिक्के। आगे बढ़ते हैं, आगे जो जानकारी है वो भी आप लोगों को देते हैं कि आगे क्या जानकारी है। अब जो कनिष्क था उसका साम्राज्य तथा अन्य राजाओं से उसका युद्ध, ये बात भी हमको बतानी है आप लोगों को। तो उत्तर भारत और मध्य एशिया में काशगर, यारकंद, खेतान आदि प्रदेशों पर अधिकार था। जो उत्तर भारत और मध्य एशिया में अभी भी मैंने आपको बताया था वो कहाँ कहाँ पे कब्जा किया था, सिंध, बैक्टीरिया, पार्थियन। और इसी में ही आपके क्षेत्र काशगर हैं, आपके यारकंद हैं, खेतान हैं। ये अफगानिस्तान का क्षेत्र आपका यारकंद है, काशकंद है, काशगर है, खेतान है, इन पर अधिकार कर लिया था। तिब्बत और चीनी शासकों के लेखकों के अनुसार साकेत और पाटलिपुत्र के राजाओं से भी इसका युद्ध हुआ था और वहाँ पर भी इसने युद्ध होने का मतलब है इसको वहाँ पे इसने कब्जा कर लिया था तिब्बत और चीनी लेखकों के अनुसार। कहाँ? साकेत और पाटलिपुत्र से इसने क्या कर लिया था, वहाँ पे राजाओं के साथ युद्ध हुआ, वहाँ पे भी इसका क्या था, साम्राज्य था। और मौर्य साम्राज्य के बाद पहली बार एक विशाल साम्राज्य था जो गंगा, सिंधु और आक्सस की घाटियों में था। गंगा है मतलब गंगा नदी के आसपास, सिंधु नदी के आसपास, आक्सस की नदियों के आसपास। तो ये पहला ऐसा साम्राज्य था जो कि मौर्य साम्राज्य के बाद आया था। अब कनिष्क, कनिष्क क्या है, चीनी शासक इसको क्या बोलते थे, बोलते नहीं थे, चीनी शासक एक हैं पान चाओ, तो वहाँ से भी इनका युद्ध हुआ है। कनिष्क का युद्ध आपका चीनी शासक पान चाओ से भी युद्ध हुआ है। और पहले तो ये हार गए, लेकिन बाद में क्या है, ये जीत गए थे। तो मतलब चाइना पे भी इन्होंने एक तरीके से इनडायरेक्टली या डायरेक्टली रूप से कब्जा कर लिया था, क्योंकि वहाँ के शासक को इन्होंने हरा दिया था। अब तीन महान सिल्क मार्ग हैं।
जिन पर इनका क्या था, पूर्ण अधिकार था, जिसको सिल्क मार्ग बोलें या रेशम मार्ग बोलें। तो सिल्क मार्ग आपके क्या होते हैं, सिल्क रूट क्या होते हैं, उनको रेशम मार्ग ही बोला जाता है। अब ये क्या थे, जो एक आपका कैस्पियन सागर से था, कैस्पियन सागर से होकर जाने वाला मार्ग, एक आपका मर्व से फरात, जिसको यूफ्रेटस बोला जाता है। फरात जो नदी है आपकी कहाँ की है, ईरान की है, जिसको दजला और फरात नदियाँ हैं आपकी, मेसोपोटामिया आपने पढ़ा होगा कभी, तो उसको यूफ्रेटस बोला जाता है। तो रूम सागर बंदरगाह पर इनका क्या था, एक तरीके से अधिकार था। भारत से लाल सागर तक पहुंचने वाले मार्ग पर इनका क्या था, कब्जा था। तो ये बात आप लोगों को क्या है, याद रखनी है। अब आगे क्या है, उत्तर पश्चिम भारत का जो व्यापार था सर्वाधिक महत्वपूर्ण केंद्र था। उत्तर पश्चिम का जो व्यापार केंद्र था भारत में वो बहुत इंपॉर्टेंट था। अब आगे पढ़ते हैं, आगे जो आपका कनिष्क का साम्राज्य है इससे संबंधित कुछ चीज़ें पढ़ते हैं, जो मतलब कुषाण वंश है उससे संबंधित कुछ चीज़ें पढ़ते हैं। तो कनिष्क और उसका धर्म देख लेते हैं एक बार, क्या है कनिष्क का धर्म क्या था, इसको भी हम पढ़ लेते हैं। कनिष्क का जो धर्म था वो क्या था। कनिष्क बौद्ध धर्म की महायान शाखा का अनुयायी था और ये महायान वो शाखा है जिसमें भगवान बुद्ध की मूर्ति पूजा को समर्थन मिला है, तो वो आपकी क्या थी, महायान शाखा थी। और इन्होंने क्या है, चौथी बौद्ध संगीति कराई थी जो कि कश्मीर और कुंडलवन में हुई थी। अध्यक्ष आपके वसुमित्र थे और आपके उपाध्यक्ष आपके कौन थे, जिनको मैं क्या बोलूँ, एक तरीके से थोड़ा सा मुझे ध्यान नहीं आ रहा है उनका नाम, हालांकि मैंने आपको क्लास में पढ़ाया, मैं थोड़ा सा मिस कर रहा हूँ, मुझे मतलब दिमाग में नहीं आ रहा है, मुझे याद है, बिल्कुल याद है, लेकिन दिमाग में नहीं आ रहा है, जैसे आता है मैं बताता हूँ। तो वसुमित्र थे। और चौथी जो बौद्ध संगीति थी उसी के बाद क्या हुआ था, जो बौद्ध धर्म था वो आपका हीनयान और महायान में बट गया था। संगीति के बाद दो शाखाओं में बट गया था आपका बौद्ध धर्म, हीनयान और महायान शाखा में बट गया था। महायान शाखा में दो शैलियां हैं और वो दो शैलियां क्या हैं, आपकी प्रतिमा का निर्माण है। एक तो आपकी गांधार शैली मिलती है, एक आपकी मथुरा की शैली मिलती है। तो इनमें शैली क्या है, अलग-अलग तरीके के मूर्तियां हैं और कोई शैली नहीं है। मतलब मथुरा में अलग टाइप की आपकी मूर्ति मिलेंगी और गांधार में अलग टाइप की आपकी मूर्ति मिलेंगी। और ये कनिष्क के काल में आपका संभव हुआ था। अब आगे देखते हैं दोस्तों, आगे क्या है। आगे यहाँ पे मूर्ति है, क्या है मूर्ति कला गांधार में और आपकी मथुरा में। एक एक पॉइंट को डिस्कस करते हैं। Indo Greek शैली में है, यूनानी रोमन शैली यहाँ पे देखने को मिलती है, क्योंकि गांधार का संबंध आपका यूनान से भी था। और जो आपकी मैंने बताया था भारत में यूनानियों ने एक आर्ट चलाई थी, यूनानी कला, जिसको हेलेनिस्टिक आर्ट बोलते थे, और भारत में उसको गांधार कला बोलते थे। तो ये आपकी यूनानी कला में भी आपको कहाँ मिलती है, गांधार में। और कनिष्क के समय मथुरा में जन्मी कला आपकी क्या है, मथुरा कला कहलाती है। ठीक है, तो ये पॉइंट भी आप याद रखना। और यहाँ पे जो प्रमुख केंद्र थे गांधार में, जो गांधारी था, गांधार शैली कहा गया इसीलिए। और यहाँ पे जो क्या थे आपके, क्या है, बौद्ध, हिंदू, जैन धर्मों से संबंधित मूर्तियाँ मिली हैं। कहाँ पे, मथुरा में।
मुख्यतः बौद्ध और बोधिसत्वों की मूर्तियों का निर्माण हुआ है। पत्थर काले, नीले, हरे, स्लेटी पत्थर का प्रयोग हुआ है। यूनानी देवता अपोलो की नकल की गई है। यूनानी देवता ये आपके क्या हैं, अपोलो हैं, इनकी हूबहू क्या की गई है, एक तरीके से नकल की गई है। इन्हें आध्यात्मिकता कम और भौतिकता का मतलब अधिक दिखता है, इसमें आडंबर अधिक दिखता है कि इसमें गांधार कला में क्या दिखता है, भौतिकता आपकी क्या है, बहुत ज़्यादा है और आध्यात्मिकता आपकी कम है। अब मैं आप लोगों को इस चीज़ को बताता हूँ कि यहाँ पे जो पत्थर है आपका मथुरा कला में लाल बलुआ पत्थर प्रतीक मतलब प्रयोग में हुआ है। और बुद्ध की जो प्रथम मूर्ति का निर्माण हुआ है पहली शताब्दी में, वो मथुरा में ही हुआ था। और इसमें आध्यात्मिकता अधिक है और भौतिकता कम है। तो दोनों चीज़ों को याद रखना है कि भौतिकता किसमें ज़्यादा है, भौतिकता आपकी गांधार में ज़्यादा है और आध्यात्मिक आध्यात्मिकता आपकी कहाँ ज़्यादा है, मथुरा कला में ज़्यादा है। अब आगे बढ़ते हैं, कनिष्क कालीन साहित्य और वास्तुकला को देख लेते हैं और उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं, उनको देख लेते हैं। बस क्लास को एंड करने वाले ही हैं हम। तो यहाँ पे कनिष्क के काल में क्या है, साहित्य और वास्तुकला। कनिष्क ने क्या है, कुषाण, यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, एक मिनट, क्या है, कुषाणों ने क्या किया था, शुद्ध सोने के 124 ग्रेन के सिक्के जारी कराए थे। इनकी जो क्या थी, पुरुषपुर और पेशावर कनिष्क चैत्य, कनिष्क ने चैत्यों का निर्माण कराया था। सांगाराम, जिसको संगाराम बोला जाता है, संगाराम में कनिष्क चैत्य आपको देखने को मिलेगा। एक आपकी बामियान मूर्ति मिली है जिसको खड़ी हुई बौद्ध प्रतिमा कही जाती है, उसको बामियान कहते हैं, खड़ी हुई बौद्ध प्रतिमा। कश्मीर में कनिष्कपुर नामक एक नगर भी है, ये आप याद रखना। और कनिष्क के समय जो विद्वान हुए हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ कि कनिष्क के समय में जो विद्वान हैं वो आपके कौन हैं। एक आपका चरक है, जो कि चरक संहिता इसने पुस्तक लिखी है। वसुमित्र हैं जिन्होंने महाविभाषा शास्त्र भी लिखा है, बुक है इनकी ये। अश्वघोष, ये अश्वघोष ही क्या थे, अभी मैं जो बता रहा था वहाँ पे आपके कुंडलवन में जो चौथी बौद्ध संगीति हुई थी, वहाँ पे जो आपके अध्यक्ष थे वसुमित्र थे और उपाध्यक्ष आपके अश्वघोष थे। मुझको मतलब मैंने देखा तो याद आ गया। ये आपके राजकवि थे किसके, कनिष्क के। बुद्ध चरितम इन्होंने पुस्तक लिखी है जिसमें बौद्ध धर्म की, जिसे बौद्ध धर्म की रामायण कहा जाता है। किसको, बुद्ध चरितम, बुद्ध चरित, जैसे कि रामचरित मानस होता है ना, उसको रामायण कहा जाता है, इसीलिए बुद्ध चरित, इसको बौद्धों की रामायण कहा जाता है। और इन्होंने एक पुस्तक लिखी है सौदरानंदन, जो कि संस्कृत में है, और इनको भारत का हेटे कहा जाता है। किनको, अश्वघोष को भारत का हेटे कहा जाता है। और आपकी क्या है, भारत का बाल्टेर कहा जाता है। यहाँ पे जो मैंने बामियान बताया था, ये आपकी जो मूर्ति दिख रही है ये खड़ी अवस्था में है, तो इसको अब मतलब डैमेज अवस्था में है, तो ये क्या है, बामियान कहलाती है।
अब यहाँ पे जो प्रधान होते थे वो पुरोहित होते थे और वो क्या होते थे, वो क्या होते थे आपके संरक्षक होते थे। नागार्जुन भारत का आइंस्टीन बोला गया है नागार्जुन को, और इन्होंने जो पुस्तक लिखी है वो प्रज्ञा पारमिता लिखी है, माध्यमिक सूत्र लिखी है जिसमें सापेक्षता का सिद्धांत मिलता है, शून्यवाद का सिद्धांत मिलता है। ये सारी की सारी चीज़ें आपकी नागार्जुन की हैं। शून्यवाद का सिद्धांत, सापेक्षता का सिद्धांत, माध्यमिक सूत्र जिसको बोलते हैं, प्रज्ञा पारमिता है। एक आपके व्यक्ति हुए हैं वात्स्यायन, लेखक हैं जिन्होंने कामसूत्र पर एक रचना लिखी है। तो ये कनिष्ककालीन बहुत इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट आपके फैक्ट हैं, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, आप लोग इनको याद रखिएगा दोस्तों, प्लीज़ याद रखना। अब आगे बढ़ते हैं, कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देखते हैं, बाद में क्लास को एंड करते हैं। अंतिम शासक आपका क्या था? अंतिम शासक आपका वसुदेव था। कुषाणों ने सर्वाधिक तांबे के जारी सिक्के भी कराए थे और सोने के भी सर्वाधिक सिक्के इन्होंने ही जारी कराए थे, ये बात भी याद रखना। कुषाणों ने, कुषाणों के काल में ईंट के कुओं का निर्माण हुआ है। भारत को, भारत को मध्य एशिया के अल्ताई पहाड़ों से प्रचुर मात्रा में सोना प्राप्त होता था, जिनका प्रयोग कुषाणों ने सिक्कों में किया था। कहाँ से होता था? मध्य एशिया के अल्ताई पहाड़ों से सोना प्राप्त होता था और ये सिक्के बनाते थे आपके सोने के। कुषाण काल में भारत में बाल विवाह प्रथा का प्रचलन हुआ। बाल विवाह मतलब चाइल्ड मैरिज आपकी क्या एक तरीके से स्टार्टिंग हो गई थी। बचपन में शादी जो होती थी वो आपकी कुषाणों के काल से ही स्टार्ट हो गई थी। मौर्योत्तर काल के राजाओं में राजाओं ने देवता का सिद्धांत लागू किया था। ये प्रारंभ कुषाणों ने ही किया था। मौर्योत्तर काल के बाद में राजाओं ने देवता का सिद्धांत, देवता का सिद्धांत मतलब राजा एक देवता के समान है, राजा एक ईश्वर का प्रतिनिधि है, ये ऐसे ऐसे सिद्धांत पेश किए थे आपके कुषाणों ने। कुषाण शासक देवपुत्र कहलाते थे, क्यों? क्योंकि इन्होंने देवता का सिद्धांत लागू किया था। चीन के राजाओं से सीखा था ये सारी चीज़ें। इन्होंने कहाँ से सीखी थी? चीन के शासकों शासकों से, क्योंकि कनिष्क ने जो आपका चीन का शासक था ना पांचाव, उसे भी हराया था ना। उज्जैन सबसे महत्वपूर्ण आपका क्या था? नगर था, क्योंकि क्षिप्रा नदी से गोमेद और इंद्रगोप जैसे पत्थरों की प्राप्ति होती थी। गोमेद और इंद्रगोप नामक पत्थरों की प्राप्ति होती थी क्षिप्रा नदी से, तो ये महत्वपूर्ण आपका क्या था? उज्जैन आपका नगर था। आगे आपका क्या है? अब आगे जो हम पढ़ेंगे वो आपका गुप्त साम्राज्य है, और इसको हम नेक्स्ट आपके क्या है चैप्टर में लाएंगे, नेक्स्ट आपकी क्लास में लाएंगे। अब गुप्त साम्राज्य में भी आप लोग देख लीजिए, गुप्त साम्राज्य का उद्भव और विकास, ये सारे के सारे आपके राजा, ये सारी चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं। तो अभी के लिए आपका क्या है, आपका ये मौर्योत्तर काल फिनिश होता है, विदेशी आक्रमण फिनिश होने होते हैं। तो अगर आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को दोस्तों लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
आप टाइम टू टाइम हमारी क्लास देखते रहें। और कोई भी आपको अगर कोई भी कंफ्यूजन होता है ना दोस्तों, कोई भी कंफ्यूजन होता है तो आप हमें कमेंट करें और कमेंट बॉक्स में अपनी प्रॉब्लम को लिखें, मैं वहाँ पे जवाब देता हूँ। जो भी आपका कमेंट होता है उसी से रिलेटेड आपका जवाब भी देता हूँ, आपके कमेंट पढ़ता हूँ। और कमेंट आप ज़रूर करें, इससे हमें खुशी होती है, हमें थोड़ा मोटिवेशन मिलता है कि क्लास को और बेहतर आपके सामने बना के लाया जाए। तो मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।